कैंसर एक ऐसी बीमारी जिसे सुनते ही लोगों के प्राण सूखने लगते हैं, प्राण छूटने लगते हैं। लोग भय से ज़्यादा मरते हैं, कैंसर से कम मरते हैं। अभी हमारे साथ में कैंसर से लड़ने वाले एक ऐसे योद्धा है जो पिछले 43 सालों से कैंसर के मरीजों का इलाज कर रहे हैं। लाखों मरीजों को इन्होंने एक जीवन दिया है। हम बात कर रहे हैं प्रोफेसर जी.के. रथ साहब का। दिल्ली एम्स में पिछले 43 सालों से अध्यापन का कार्य किया। इन्होंने न सिर्फ कैंसर के रोगियों का इलाज किया बल्कि कई ऐसे डॉक्टर पैदा किए जो आज देश के कोने-कोने में कैंसर से जो चल रही है लड़ाई, उस लड़ाई में योद्धा बनकर खड़े हैं। तो सबसे पहले जी एस जी के रथ साहब, कशिश टीवी में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
और कैंसर शब्द सुनते ही एक अगर कहा जाए भय, एक चिंता, एक सामने में मौत का खौफ, ये सारी चीज़ें आती हैं। आप पिछले 43 सालों से इन इस बीमारी से लड़ रहे हैं, इसको किस रूप में आप देखते हैं? क्या सही में कैंसर इतना भयावह है या फिर इससे भी बचा जा सकता है?
ये जो आपने स्टेटमेंट बोला कैंसर एक भयानक बीमारी है, यही एक भ्रांति है, ये सही स्टेटमेंट नहीं है। मेरे हिसाब से cancer is a fantastic disease. Cancer से बढ़िया कोई बीमारी नहीं है। मैं इसलिए बोलना चाहता हूं, जो लोगों को पता नहीं, जो मैं बताना चाहता हूं कि कैंसर ऐसी एक बीमारी है जो कि आजकल बड़े ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, क्योंकि हमारे कंट्री में जो स्वास्थ्य क्षेत्र में जो प्रगति हुई है उसमें आजकल कॉलरा, स्मॉल पॉक्स तो खत्म हो गए। तो आजकल कम्युनिकेबल डिजीज छोड़ के हम नॉन कम्युनिकेबल डिजीज ज़्यादा पाए जाते हैं इस देश में आजकल। तो आजकल क्या-क्या बीमारी लोगों को होता है? Cancer, cardiac, brain stroke, accident, यही कमर बीमारी है, डायबिटीज, थायराइड, ये सब बीमारी है। लेकिन डायबिटीज ना ठीक होती है, आप जरूर उसको मेंटेन कर सकते हो, शुगर मेंटेन कर सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो, लेकिन डायबिटीज आप प्रिवेंट नहीं कर सकते, डायबिटीज आप ठीक भी नहीं कर सकते। बीपी ना प्रिवेंट कर सकते, ना आप ठीक कर सकते हैं, थायराइड ना आप प्रिवेंट कर सकते हैं, ना आप ठीक कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन वही बात है, लाइफ मैथमेटिक्स तो है नहीं कि सुबह छः बजे उठना, छः बजे पंद्रह मिनट नहीं खाओगे तो काम नहीं चलेगा। लेकिन कैंसर इतना बढ़िया बीमारी है कि 50% कैंसर प्रिवेंट होगा। मैं अभी अगले पाँच मिनट में सारा बता दूंगा। 50% कैंसर प्रिवेंट होता है, 50% कैंसर अर्ली डायग्नोस होता है और 50% कैंसर ठीक होता है। मैं प्रिवेंशन की बात बता रहा हूँ। हमारे जो पंजाब प्रदेश है हमारे मुल्क में, वहाँ लोग तंबाकू का सेवन नहीं करते, ना वो सिगरेट पीते हैं, ना पान खाते हैं। पंजाब में किसी बंदे को आपने कभी पान का या तंबाकू सेवन करना नहीं देखा होगा, इसलिए उनका मुंह का कैंसर नहीं होता। तो प्रूफ तो हमारे कंट्री में पान का नहीं खाते नहीं होता, लेकिन जिस जिस मुल्क में लोग पान तंबाकू खाते हैं उनको मुंह का कैंसर होता है। बड़ा सिंपल है, कोई खर्चा की जरूरत नहीं। ना खाना मतलब आपका तंबाकू का खर्च भी बच गया।
पैंतीस परसेंट कैंसर तंबाकू की वजह से होता है, बाकी जो पंद्रह परसेंट रह गया वो इन्फेक्शन की वजह से होता है। इन्फेक्शन क्या है? सबसे बड़ी इन्फेक्शन जो हमारे मुल्क में होता है वो सर्वाइकल कैंसर होता है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस। मैं सारे लड़कियों को बोलूँगा, सारे जनता को बोलूँगा, इसको जरा आप गूगल करके देखिए। ह्यूमन पैपिलोमा वायरस जो है सर्वाइकल कैंसर करता है और वैक्सीनेशन ले, लेने में ये बीमारी खत्म होते जा रहा है हमारे कंट्री में। मैं जब मेरा कैरियर शुरू किया था 48 साल पहले, सर्वाइकल कैंसर इंसिडेंट्स हमारे कंट्री में एक लाख में पचास हुआ करती थी, एक लाख में पचास। आज के दिन में एक लाख से दस हो गया, वन फिफ्थ हो गया पिछले पचास साल में। और कुछ कंट्रीज ऐसा है जैसे ऑस्ट्रेलिया, वहाँ तो खत्म होने जा रहा है सर्वाइकल कैंसर खत्म। तो है ना बढ़िया बीमारी। मैं इसलिए बढ़िया बोला, बढ़िया बीमारी बताया कि ये प्रिवेंट भी हो सकता है। और अगला चीज इसलिए मैं बढ़िया बताया कि ये क्योर भी होता है। आपने देखा होगा डायबिटीज क्योर नहीं होता, बीपी क्योर नहीं होता, थायराइड क्योर नहीं होता, लेकिन हमारे कंट्री में काफ़ी ऐसा जाने माने व्यक्ति है जो अपने को इस काम में लगा रहे हैं। जैसे युवराज सिंह, आपको पता है, वो छह छक्के वाले, जो छह छक्के करता है, उसने अपने जितना कैरियर में नाम कमाया, अब सब नाम को अपने उसने एक यूवी ट्रस्ट करके एक ट्रस्ट बना दिया और कैंसर के लिए फाइटिंग कर रहे हैं। हमारे और एक मित्र है मनीषा कोइराला जी, बहुत फेमस एक्ट्रेस है, वो भी हमारे साथ मिलकर काफ़ी काम करते हैं। उनके बोलने पे, मनीषा जी बोलने में काफ़ी लोग सुनते भी हैं। तो ये सब क्योर है। तो मेरा बोलने का मतलब ये है कि कैंसर क्यूरेबल है पचास परसेंट, कैंसर प्रिवेंटेबल है पचास परसेंट, कैंसर अर्ली डायग्नोस हो सकता है पचास परसेंट। अर्ली डायग्नोस कैसे होता है मैं आपको बता रहा हूँ। हमारे कंट्री में तीन कैंसर सबसे ज़्यादा है। एक तो मुंह का कैंसर, दूसरा सर्वाइकल कैंसर जो बच्चेदानी का मुंह बोलते हैं हम इसको, और एक स्तन का कैंसर। हम रोज अपना मुंह देखते हैं, हर हिंदुस्तानी रोज सुबह उठकर मुंह साफ करता है। और अगर मुंह में कोई अगर गांठ आए, कोई छाला आए, उसको अगर डॉक्टर के पास चले जाए, वो तो पहले अर्ली स्टेज में हम एक एटी ट्वेंटी का फॉर्मूला बताते हैं बच्चों को, एटी ट्वेंटी फॉर्मूला। ये एटी ट्वेंटी फॉर्मूला क्या है? अस्सी परसेंट कैंसर हमारे कंट्री में लेट आते हैं, जिनमें से बीस परसेंट क्यूरेबल है। ओनली ट्वेंटी परसेंट अर्ली आते हैं, जिनमें से अस्सी परसेंट क्यूरेबल है। जो मनोज भाई साहब ने जो बोला ना खतरनाक बीमारी, इसलिए हमारे कंट्री में खतरनाक माना जाता है। अस्सी परसेंट लेट आते हैं, जिनमें से अस्सी परसेंट ठीक नहीं होते हैं। तो ज़्यादातर लोगों के मन में ये आइडिया आ गया कि ये तो खतरनाक है, ये तो ठीक ही नहीं होता।
नहीं, तो उसके लिए जो जैसा आपने बताया कि ये क्यूरेबल है और ये प्रिवेंटिव है, तो प्रिवेंटिव है तो ये जब तक लोग जानेंगे नहीं कि कैसे होता है, उसकी पहचान क्या है, हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, तो इसकी पहचान क्या है, इसको प्रिवेंट करने का तरीका क्या है, ये कैसे पता चलेगा? एक आम आदमी जो अगर हम bihar jharkhand की अगर हम बात करते हैं तो jharkhand में हर जो जांच होती है उसमें तीसरे व्यक्ति को कैंसर निकल जाता है।
जी।
bihar की अगर बात करें तो लाखों लोग जो है कैंसर से पीड़ित हैं। तो ऐसे स्थिति में जो काफ़ी पिछड़ा इलाका है, जहां लोग स्वास्थ्य सुविधाओं की कमी है, लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, तो ये कैंसर जैसे खतरनाक बीमारी जिसको आप फैंटास्टिक कह रहे हैं, ठीक होने वाला कह रहे हैं, वो कैसे पहचानेंगे?
ऐसा है, पिछड़ा इलाका या डेवलप्ड इलाका, कैंसर इसमें फर्क नहीं करता। आपको जान के हैरानी होगी कि हमारे कंट्री में जितना कैंसर इंसिडेंस है, अमेरिका में उसे चार गुना है। वो हमसे आगे बढ़ा हुआ है, सो कॉल्ड आगे बढ़ा हुआ है। लेकिन कैंसर सब जगह है। और एक बात मैं बताना चाहता हूँ, आज के दिन में जो डेवलप्ड कंट्री है, लिटरेचर में आ गई, पाँच साल पहले लिटरेचर में आ गई, प्रूव हो गई कि पहले कार्डियक डिजीज की वजह से सबसे number one cause of death था कार्डियक, अब कैंसर आ गई एडवांस कंट्री में। हमारे कंट्री में अभी भी नंबर टू है और हम प्रोग्रेस कर रहे हैं। हम बहुत जल्दी नंबर वन पहुंच जाएंगे कैंसर के लिए। इसके लिए बचाव की ज़रूरत है, जिसका जिम्मेदारी आप और हमें है। हम डॉक्टर हैं, आप पत्रकार हैं, हम जो बोलते हैं लोग सुनते हैं, लोग उसमें अमल भी करते हैं। मेरे पास ऑफिस में जो आते हैं, अगर किसी का लड़की 9 से 26 साल तक है और उसने अगर अपने लड़की को वैक्सीनेशन नहीं लगाया, मैं अगले बार अपने दफ्तर में उसको आने नहीं देता हूँ। इतना सीरियस होना जरूरी है, आपको इसके लिए जान लगाना पड़ेगा। दूसरी बात है तंबाकू, तंबाकू ना खाना, इसमें खर्चा क्या है? तो खर्चा बच गया आपका। सिगरेट ना पीना, उसमें खर्चा बच गया। तो तंबाकू होने में कैंसर होता है। एक तो हम उसको फोटो दिखाते हैं कि तंबाकू खाओ और इतना बड़ा कैंसर होता है। और आप खुद ही बता दीजिए, हमारे कंट्री में पंजाबी लोग, पंजाब में लोग नहीं खाते तंबाकू, ये पूरे कंट्री में, खाली इस इलाके में क्यों, पूरे कंट्री में यही चीज़ हम बताते हैं कि तंबाकू सबसे ज़्यादा खतरनाक एजेंट है जो कि कैंसर की वजह से, कैंसर की कॉज है। अब मैं इसलिए फैंटास्टिक बताया कि ये सब का जब हमें पता चलेगा, आम जनता को पता चलेगा, आम जनता जागरूक होगी और तंबाकू के सेवन बंद होगा। हमारे कंट्री जो सिस्टम है, कोई आया घर में उसको पान खिलाया, उसको सुपारी खिलाया, ये सब बंद होना चाहिए। कैंसर ठीक होता है, कैंसर प्रिवेंट होता है, इसलिए डरने वाली बात हमको नहीं, डरने वाले कैंसर को चाहिए।
रथ साहब, kashish news के साथ बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
और बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आपने दी और निश्चित तौर पे दर्शकों को इसका फायदा मिलेगा। कैंसर को लेकर के इनकी जो बातें हैं, इनके जो ज्ञान है, इनकी जो इनके जो अनुभव है, वो हम सबको फ़ायदा पहुंचाएगा आने वाले दिनों में। इस उम्मीद के साथ कि हम कैंसर पे जीत हासिल करेंगे। इस कार्यक्रम में हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।